अजया नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रैजी तो आप सभी का सब्सक्राइब मेरे चैनल माशनाट और फिटनस में दोस्तों आज का वीडियो के होने वाला है नाचक पे क्या नाचक लेगल है इंडिया में क्या नाचक रीदने के लिए किसी लाइसंस की जूर्ट पड़ती है त ग्राइसंस के जूर्ट फो और अगर छिडियो कहा से बनवां सकते खेंगे क्या है नाचक के बिटने के इंडिया में उसके लिए उसके लिए कि लिएाज बरीए की नाचक होता क्या है वह उच्छा आट में यूज किया जाने यह काफी छोटा और डैडली वैपन तो कई कंट्री में इलिगल भी है उसको नहीं रखना इसको नाचा को रखना इलिगल भी है तो में भी वहाँ पर खृदने के लिए लाइसंस की जूरत पड़ती हो लेकिन इंडिया में नाचा खृदने के लिए किसी वी तरह के लाइसंस तो जर्नली तो हम सब को पता है कि जो नाचक है वो लीगल है इंडिया में उसके लिए कोई लाइसस की जूरत नहीं पड़ती है क्योंकि उन्होंने मुझसे ये क्वेशन पोछा तो मैंने देखा कि मैं आपको और लॉजिकल आंसर कैसे दे सकता हूं तो मैंने इसके लिए पड़ा आमसेक्ट आंसर क्या बताओंगा कि वर लाइक लाइससम हो तो आपने नाचक आप आपको एक नाझ्चक देता हैं कभी भी आपने दुकानदार में आप से कोई नहीं भर्वाया कोई आप से लाइसस नहीं मांगा कि आपको नाच्चक चलाना आता है उसके बाद तो जनरली सभी को पता है कि नाचा ख्रीदने के लिए किसी भी तरह के लाइसंस की जूरत नहीं बढ़ती है तो जर्णली कोई भी कुछ भी बोलता है लेकिन हम हर एक चीज को सच नहीं मान लेते जैसे कि हमें रायट्स मिले हैं इंडिया में कुछ राइट्स मिले हैं वैसे ही जनली सबको पता है नाचाल के लिए किसी पी तरह के लाइसंस की जूरत नहीं होती है लेकिन मैं आपको बताऊंगा लॉगा क्याता है वैस्तों हमारी जो प्रेक्टिकल चैनल है हम यहां प्रेक्टिस करते हैं लेकिन आज आपको फोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा तो इसके लिए हम चलते हैं लेप्टॉप पे लेप्टॉप की स्क्रीन पर चलेंगे तो देखि से पहले आपको एक ब्रावजर उपन करना होगा है मेरा ब्रावजर उपन हो रहा है और यहां पर आपने एक साइट का नाम टाइप करना है है mha.gov.in तो यह गुवर्नमेंट की ओफिशल वेबसाइट है मिनिस्ट्री ओफ होड़ा साइक्ट पढ़ा रहा हूं कई लोग ऐसा ना कहा कि मैंने अपने आप से उठा लिया कुछ तो यह एक्सेंट रूस है यहां पर जाना है आपने खुद भी जागे आप यहां में पढ़ सकते हैं तो हम आएंगे पेज नंबर थ्री पर थ्री पर वह एक्ट और रूस पढ़े हैं जो मैं आपको बढ़ाना चाहता हूं दिखाना चाहता हूं तो यह देखे दोस्तों यहीं में पढ़ा है आम सेक्ट नाइंटिन फुफ्ट किये हैं किये हैं और अड़ेटेड एज वेपके यह design किये गए हैं और उन्हें use किया गया है किस चीज़ के लिए as weapon हत्यार के तौर पे उन्हें design किया गया है और use किया गया है किस चीज़ के लिए offense के लिए किसी को मारने के लिए या ये offense के लिए और defense के लिए या खुद को बचाने के लिए दोस्तों जो पहली लाइन है उसमें ही नंचक आम्स की याडगरी में इंक्लूड हो जाता है कि जो नंचक है वो भी एक वेपन है आम्स मीस आर्टिकल्स अफ एनी डिस्क्रिप्चिन डिजाइन और एड़ेप्टेड एज वेपन और प्रफेंस और डिफेंस यहां में दोस्तों इन्होंने कुछ जो वेपन है वो इंक्लूड करके बताए हैं जैसे की फायराम्स हो गए फायराम्स जैसे एक गंस हो गए शार्प एजन मतलब तेज़ार हत्यार यह स्वाड हो गई यह खुकरी हो जाती है वो भी इसमें आ जाएगी और डेड़ली वेपन और दूसरे जान ले बात्यार जो किसी की जान ले सकते हैं तो वो सारे जो वेपन है जो सारे चीज़े हैं वह वेपन में अग्लूड सकती हैं हो जाती है आम्स में अग्लूड सकती हैंice का है परपस जो खेती बाड़ी के लिए जैसे कि लाठी जैसे अगर आप गाउं में रहते हैं को बख्रिया चलाने जाते हैं तो आपको पता होगा लाठी वहां पे कितना काम आती है तो यह जो ग्रेलू परपस के लिए लाठी है उसको exclude करने हैं यहां पर उन्होंने specific लिखा है और an ordinary एक ordinary walking stick जैसे कि दोसों भीयर्ग लोग हैं वो लाठी के सारे चलते हैं तो उन्होंने उसको भी exclude किया है कि वह भाई वैपन नहीं है वैसे user नहीं किया जा सकता है, as a clonic की तरह use किया जा सकता है, उसको इन्होंने act से बहार निकाल लिया है, और be converted into serviceable करता है, दोसों जो आप समझ गए होंगे, इस definition में वो नांचक को include करते हैं, नांचक इनकी पहली ही line में include हो जाएगा, आम समीज आर्टिकल्स अफ एनी डिस specifically exclude किया है, नाहीं specifically इन्होंने बहार निकाला है कि जो नांचक के भी weapon नहीं है, लेकिन हमें यह थोड़ा समझे के according चलना पड़ेगा, तो पहरी line में जो नांचक है वो include हो रहा है, ठीक है, तो मैं आगे दिखाता हूँ आपको, तो एक बार मैं इसके arms rules भी open कर लेता हूँ इसकी हमें जूरत पढ़ने वाली है, दोस्तो यह है, तो यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ जो हमें form चाहिए, license के लिए जो form चाहिए होता A1, यह दोस्तों खुल रहा है अभी, यह form A1, यहां पर आपको दिखाता हूँ, यहां पर आपको दिखाता हूँ, यहां पर आपको दिखाता हूँ, यहां पर लिखा है, description of arms, description of arms for which license is being south, मतलब वो कौन सा आम है, वो कौन सा हत्यार है जिसके लिए आप license चाहते हैं, तो यहां पर आपको दिखाता हूँ, यहां पर आपको दिखाता है, कि नहीं जो license है, normally सिर्फ उन्हीं हत्यारों के लिए चाहिए होता है, जो सिधा जाने सकते हैं, यहां से guns वगएरा या rifle है, उनके लिए जाया चाहिए होता है, तो अब आप कहाएंगे, सर यहां पर अधर भी तो लिखा है, तो उसमें हम नाचे को क्यों निजोड़ का सकते हैं, उसके लिए हमें पढ़ने पढ़ेंगे arms rules, तो दोस्तों यह है arms rule 1962, जो मैंने अभी official site सी खो ले थे, तो मैं सबसे पहले आपको rule number 3 बढ़ान जाता हूँ यह 1 है, 2 और यह नीचे है दोस्तों rule 3, यहां पर यह क्या कह रहा है, classification of arms or ammunition for the purpose of the act, इस act के लिए and these rules के लिए, जो यह हमारा arms act 1959 है और यह arms rules 1962 है, उसके लिए, arms or ammunition shall be of the category, उस category के होंगे, जो specify हुए है, जो लिखेंगे है in column 2 and 3, respectively of schedule 1, तो दोस्तों यह क्या कह रहा है, मैं easy language में समझाता हूँ, इनका schedule 1 दिया हुआ है, तो यह क्या रहा है कि जो भी arms and ammunition, वो schedule 1 में लिखेंगे न, तो हम वही consider करेंगे, इस act और इनके rules के लिए, इस act क के लिए हम सिर्फ उन्ही हत्यारों को consider करेंगे, मलब जो license बगरा चाहिए हमें उन्ही हत्यारों के लिए चाहिए और किसी के लिए नहीं चाहिए, यह बहुत जोई line है, अगर आप इस question का answer चाहते हैं, तो फिर से में एक बार अच्छे से पढ़ा देता हूं, इस पर और यहां पर लिखा भी है, तो यहां पर लिखा भी है, C rule number 3, तो इस act के लिए जो इस schedule में rule लिखे हैं, तो वही हम consider करेंगे, कि उनके लिए हमें license चाहिए होता है, तो हम ज्यादा नहीं पढ़ेंगे यहां पर, बोर मत हो जाईएगा, तो देखें यहां पर prohibited arms, central government, यहां पर नाचका कोई बोर नहीं दिया हुआ है, semi-automatic fire arms, other than those included in categories, semi-automatic fire arms वगरा दिये होए है, goal detection, semi-automatic rifles, आप देख सकते हैं, उपर उपर से, कि जो guns वगरा है, जो rifle है, उनके लिए ही जातर लिखा हुआ है, कि उनके लिए license यूद पड़ेगा, यहां भी दे सकते हैं, आप, pistol, revolver, or carbons of any board, which can chamber, ठीक है, तो वो उन्होंने बाकी bullets आपका हुए, accessory for any fire arms designed or adapt to dimension notice or flash caused by the firing area, तो दोस्तों, यहां पे ऐसे किसी weapon का जिकर नहीं है, तो मैंने first category पड़ी है, तो मैंने first category पड़ी है, तो six categories है, देखते है, second category में आता है machinery for manufacturing और proof testing of fire arm, यहां पे भी fire arm आ रहा है, यहां पे fire arm आ रहा है, तो यहां पे non-check के बारे में कोई जी कर नहीं है, यह third category आ गई, यहां पे भी revolver and pistol, rifles, guns, air rifles, air guns, muzzle loading guns, तो सब कुछ जो license का जो काम जलता है, वो guns के लिए, guns के लिए, rifles के लिए, इन चीजों के लिए जादा है, ठीक है, यह fourth category आती है, curious and historical weapons, other than those excluded under section 45-6, तो उन्होंने specific कुछ exclude किया होंगे, 45 के अंडर, तो यहां पे आता है, next up, arms other than fire arms, तो यह वाली होड़ी category पढ़ने वाली है, फिर तो यह थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, अच्छे से, तो यहां पे यहां पे यह कहते हैं, शार्प, edge and deadly weapon, ठीक है, sharp edge, जैसे sword हो गई, तो sharp edge edge है, तेज़दार हथियार है, ठीक है, and deadly weapon, जो जान ले सकते हैं, तो एक sword है, वो जान ले सकती है, इन्होंने आगे दिया भी है, namely swords, ठीक है, swords, swords मत तलवार, including sword sticks, daggers, लोड़े खंजर होते हैं, और bayonets, spears, यह कुछ, including lenses and jevlines, battle axes, जो छोड़ी- कुलाडिया होती है, axes, knives, ठीक है, including kirpans and cookies, यहाँ पे उन्होंने specific, यहाँ पे include किया है, यह जो हत्यार है, वो basically include होते हैं, इस act में, तो अगर आप यह रखते हैं, तो इसके लिए, maybe आपको license, चाहिए होगा, and other such weapons, और दूसरे weapon with blades longer than 9 inches, 9 inches or wider than 2 inches, और भी अगर आपके कोई ऐसा weapon है, अब दोस्तों यह क्या करने, कि यह जो एक्ट का scope और बढ़ा रहे हैं, आप को कहोंकि भाई, मैं इसको तलवार नहीं बोलते हैं, इसको करपान नहीं बोलते हैं, या इसको खुकरी नहीं बोलते है आप कोई और ही नाम लेकर आजाओ weapon का, तब इन्होंने यह वाली जो line लिखी है न, यह blades longer than 9 inches और wider than 2 inches, जो blade 9 inches से लंबे हैं, या 2 inches से चोड़े हैं, उनके लिए आपको license लेना पड़ेगा, वो illegal है वैसे रखने हैं, ठीक है, other than those, तो यहाँ पे, आप समझने हो गए होगे यह उन्होंने कुछ weapon यहाँ पे include किये हैं, और फिर यहाँ पे कुछ exclude करने जा रहे हैं, other than those, उनको छोड़के, जो design किये हैं, for domestic purpose, जैसे में पहले ही बड़ा था, domestic purpose के लिए, agriculture purpose के लिए, scientific और industrial purpose, steel baton, zippo and other such weapons, car life preservers, machinery for making arms other than category 2, and any other arms which the central government may notify under section 4, तो दोस्तों यहाँ पे देखा आपने, यह बाकी सभी में दिये हुए, fire arms, तो इन्होंने 5th category में लिखाए, other than fire arms, fire arms को छोड़के, तो जादर हैं इन्होंने वही weapon include किये हैं, जो तेज़धार हैं, जो हमारा non chuck है, वो तेज़धार नहीं है, ठीक है, तो इसलिए इन्होंन यहाँ पे include नहीं किया हुआ, और rule 3 में लिखा था, कि जो schedule 1 में include किया गया हो, वही हम हत्यार, मानेगे कि वो हत्यार इस act में included है, तो non chuck, यहाँ पे include नहीं किया गया, तो मैं एक 6th category भी पढ़ देता हूँ, articles containing exclusive, यहाँ पे exclusive आ जाते हैं, और implementing materials, fuses and friction tubes, other than blank fire categories, ingredient as refined in section 2, subsection 1, तो दोस्तों यहाँ पे non chuck के बारे में कुछ नहीं लिखा हुआ, ठीक है, तो अब जैसे rule 3 में क्या लिखा था, कि जो weapons लिखे हैं, schedule 1 में, ठीक है, schedule 1 में, वही include होंगे, इस act में, और जो हमारा non chuck है, वो कहीं भी नहीं है, तो basically वो exclude है, वो वो उस category में नहीं आता, जिसके लिए हमें license लेना पड़े, तो दोस्तों आगे बस यह schedule 1 यहीं पर खत्म हो जाता, आगे कुछ भी नहीं है, आगे next chapter आ जाता है, तो जो schedule 1 है, उसमें कहीं भी नहीं लिखा है, कि जो non chuck है, वो weapon में include होता है, उसके लिए license की जोट नहीं होत है, तो यहां पर बहुत से लोगा question होगा, कि सर हम किसी जगा पर गया है, वहां पर हमें रोक लिया गया, जा नहीं ले जाने दिया गया, तो अगर कुछ ऐसा हुआ है, तो वो हुआ है security purpose के कान, अगर आप किसी गुरद्वारे में जाते हो, मंदर में जाते हो, या किसी और पब्लिक प्लेस में, रेस्टोरेंट में जाते हो, और किसी पब्लिक प्लेस में जाते हो, तो हो सकता है, possible है कि उन्होंने रोका हो, वैसे जो नाचाक है, वो लीगल है, इंडिया में उसके लिए license के जूर्त नहीं पड़ती है, दोस्तो एक कमेंट किया है, अकाश डबस ज मेरे साथ बने रहीएगा, मैं इसके पर भी वीडियो लेकर आऊँगा, कि आप अपने पंच को कैसे strong बना सकते हैं, कैसे जो उसे सामने वाले को hit कर सकते हैं, तो आज की वीडियो बस इतना ही, दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक जूर कीजिएगा, और मैंने इस वीडियो के लिए सोड़ा सा एक्स्ट्रा एफट किया है, आप भी प्लीज वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए, और सीखते रहनी के लिए मैं चैनल को सब्स्क्राइब करना मत भूलेगा, थैंकि दोस्तों